नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों SSC JE exam 2019 जो कि टोटल आठ शिफ्ट में कंडक्ट हुआ है, इसमें से सात शिफ्ट के सभी जीके के क्वेश्चंस दो वीडियो में कवर हो चुके हैं। यदि आपने इससे पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, क्लिक करके जरूर देखिए। ये इसका लास्ट वीडियो है जिसमें बची हुई जो आठवीं शिफ्ट है सत्ताईस सितंबर की थर्ड शिफ्ट। तो देखते हैं इसमें कौन से पचास जीके के क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं और ये सभी क्वेश्चन आने वाले किसी भी ऑनलाइन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इसमें आपके सभी करंट अफेयर्स वगैरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक्स्ट्रा फैक्ट सहित बताने वाला हूं, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिए। तो आपके जीके के क्वेश्चन कंटिन्यू हो रहे हैं क्वेश्चन नंबर पचास के बाद, और इसकी pdf फाइल के लिए आपको फ्री pdf चाहिए तो पार्ट एक है वीडियो, वो ज़रूर देखिए, उसमें आपको कोड मिल जाएगा। बाकी pdf फाइल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन, आइजैक न्यूटन ने गति के कितने नियमों का सूत्रीकरण किया था? तो न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए हैं। पहला नियम था वो था आपके जड़त्व का नियम, दूसरा नियम है संवेग संरक्षण का नियम है और तीसरा है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। और जिसमें से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि न्यूटन की गति का जो प्रथम नियम है जड़त्व का नियम, ये सोलह सौ छियासी में दिया है, तो ये किस किताब में इसका प्रतिपादन किया गया है? तो भौतिकी के पिता न्यूटन ने सन सोलह सौ छियासी में अपनी किताब थी प्रिंसिपिया, कौन सी थी? प्रिंसिपिया में ये गति के पहले नियम का प्रतिपादन किया था। अगला सवाल, किस राजवंश ने खजुराहो मंदिर का निर्माण करवाया था? तो चंदेल राजवंश ने खजुराहो मंदिर का निर्माण कराया था। और ये मंदिर कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य में है। मध्य प्रदेश का एक जिला है छतरपुर, तो छतरपुर जिले में है ये खजुराहो स्मारक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो अनुच्छेद यहाँ पे 12 से लेकर 35 तक टोटल आपके मौलिक अधिकार जो छः हैं। मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन जो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ है उसमें संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से हटाकर संविधान के अनुच्छेद 301 के अंतर्गत कानूनी अधिकार के रूप में रखा गया है। पहले इस मूल संविधान में टोटल सात आपके मौलिक अधिकार थे, उसमें से चौवालीसवें संविधान संशोधन के दौरान ये संपत्ति का अधिकार है हटा दिया है। अब ये 301 के अंतर्गत एक कानूनी अधिकार के रूप में है। और जो अभी छह मौलिक अधिकार हैं, तो एक तो आपका समता का है, समता यानी समानता का अधिकार जो कि अनुच्छेद चौदह से लेकर अट्ठारह तक है, समानता का अधिकार। फिर यहाँ पे मैं बात करूँ स्वतंत्रता की, स्वतंत्रता का आपके उन्नीस से लेकर बाईस तक है। और उसके बाद है शोषण के विरुद्ध अधिकार, तो शोषण के विरुद्ध अधिकार आपके तेईस और चौबीस है। और फिर यहाँ पे चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का जो कि पच्चीस से अट्ठाईस हो जाएगा। पांचवा है आपके संस्कृति का है और शिक्षा संबंधी जो भी है, शिक्षा संबंधी और आपके संस्कृति का है जो उनतीस एंड तीस है।
और लास्ट आपके संवैधानिक उपचारों वाला है, तो संवैधानिक उपचारों वाला वो आपके अनुच्छेद 32 है। तो टोटल यहाँ पे 12 से लेके 35 तक मौलिक अधिकारों के बारे में आपको वर्णन मिल जाएगा, जो छह मौलिक अधिकार हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मई 2019 में एक किशोर की छः घंटे तक एक वीडियो गेम खेलने के बाद दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गई थी। ये कौन सा वीडियो गेम था? तो ये था दोस्तों पबजी, जो आजकल बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में है। पबजी की फुल फॉर्म भी देखिए यहाँ पे, जो पबजी की फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म है प्लेयर अननोन बैटल ग्राउंड है। यदि किसी एग्जाम में पूछ लें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, तो player unknown K N O W N unknown battle ground इसकी आपकी फुल फॉर्म हो जाएगी। और ये आपके इसके दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गई थी इसी गेम के कारण। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे, विश्व का सबसे ऊंचा सैन्य अड्डा किस देश में है? विश्व का सबसे ऊंचा सैन्य अड्डा है भारत में, ऑप्शन दो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे किसने कहा था कि सभी पदार्थ जो परमाणु से निर्मित होते हैं जो अविभाज्य और अविनाशी निर्माण खंड है? तो ये जॉन डाल्टन ने कहा था, और परमाणु की खोज भी जॉन डाल्टन ने की है, परमाणु की खोज है। और अगला सवाल यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात, 1905 में बंगाल राज्य के विभाजन की घोषणा किसने की थी? तो यहाँ पे घोषणा की थी 19 जुलाई 1905 को लॉर्ड कर्जन। वैसे लॉर्ड कहना यहाँ पे उचित नहीं है, तो लॉर्ड कर्जन ने कर्जन ने 19 जुलाई 1905 को, जो कि भारत के तत्कालीन वायसराय थे, इन्होंने बंगाल विभाजन की घोषणा की थी। और ये प्रभाव जो प्रभावी हुआ था ये 16 अक्टूबर को हुआ था। बंगाल विभाजन है, बंग भंग कहा जाता है इसे, तो 16 अक्टूबर 1905 को ये प्रभावी हुआ है और इन्होंने घोषणा की थी 19 जुलाई 1905 को, और इतिहास में इसे बंग भंग के नाम से भी जाना जाता है। अगला सवाल, 31 मई 2019 को भारत में किसने वाणिज्य तथा उद्योग मंत्री का पदभार संभाला था? तो मई 2019 में जो वाणिज्य एंड उद्योग मंत्री, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल है। इसी के साथ साथ ये रेल मंत्री भी हैं। 3 सितंबर 2017 को इन्होंने रेल मंत्रालय का पदभार संभाला है और यहाँ पे मई 2019 में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री का। अगला सवाल, विच लॉ स्टेट्स, तो ये इंग्लिश लैंग्वेज में है, at constant temperature the volume of a given mass of a dry gas is inversely proportional to its pressure. तो ये कौन सा नियम है जिसमें आपका ताप है, ताप निश्चित होगा, इसमें फिक्स रहेगा ताप आपकी, और, और ताप के साथ यहाँ पे क्या बताया गया है, और वॉल्यूम है जो इसका आयतन है ये इसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती है। तो ये कौन सा नियम बताना है कि स्थिर ताप पर जो आयतन है वो दाब की व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो ये बॉयल का नियम है। किसका है? बॉयल का नियम ये बताता है जिसमें आपके दाब बढ़ाएंगे तो आयतन तो घटेगा, दाब किसी भी गैस में आप दाब बढ़ा रहे हो इसके ऊपर प्रेशर, तो इसका आयतन कम होगा, मतलब ये व्युत्क्रमानुपाती है। बात करें यहाँ पे चार्ल्स नियम की, तो चार्ल्स का नियम क्या कहता है, किसी गैस के द्रव्यमान का जो आयतन है वो तापमान के समानुपाती होता है। देखिए बॉयल्स नियम में आपका तापमान स्थिर था, तापमान फिक्स था, और चार्ल्स नियम की बात करें तो इसमें आपका दाब है, जो प्रेशर है वो फिक्स होगा। प्रेशर फिक्स होगा और गैस का जो आयतन रहेगा, वॉल्यूम है, ये तापमान के क्या होगा, समानुपाती होगा, ये कहता है चार्ल्स नियम। बात करें यहाँ पे गैलुसाक लॉ की, तो यहाँ पे दाब आपके फिक्स हो गया, चार्ल्स में टेम्परेचर हो गया, बॉयल्स में गैलुसाक किसको फिक्स करेगा, तो गैलुसाक में यहाँ पर आपका फिक्स रहेगा आयतन, वॉल्यूम है वो फिक्स रहेगा। तो वॉल्यूम यदि फिक्स रहे तो दाब और ताप में क्या संबंध हो जाएगा, तो ताप के समानुपाती, आदर्श गैस का जो दाब रहेगा वो आपके ताप के समानुपाती रहेगा, ये कहता है गैलुसाक का नियम। यदि किसी भी गैस के आयतन को नियत रखें, फिक्स रखें वॉल्यूम को, तो गैस जो आदर्श गैस का दाब रहेगा वो ताप के समानुपाती होगा। तो ये सभी नियम आपको ध्यान में रखने हैं। Which of the following is not an isotope the element hydrogen. तो हाइड्रोजन के जो तीन समस्थानिक होते हैं, आइसोटोप यानी समस्थानिक हैं, इसमें से कौन सा नहीं है, तो यहाँ पे दे रखा है रेडियम। रेडियम नहीं है, तीन है, एक तो प्रोटियम है वन एच वन प्रोटियम है, सेकेंड है आपके ड्यूटेरियम जो वन एच टू है, और थर्ड है आपके ट्राइटियम है वन एच थ्री है। यानी वन का क्या मतलब हुआ, ये आइसोटोप है, सम स्थान तो समान रहेगा, मतलब परमाणु क्रमांक है वो एक एक है सभी में, लेकिन जो द्रव्यमान संख्या है समस्थानिक में वो भिन्न भिन्न होती है। तो इसमें द्रव्यमान संख्या एक है, मतलब इसमें न्यूट्रॉन आपके जीरो है। इसमें बात करूं द्रव्यमान संख्या दो है, मतलब न्यूट्रॉन आपका एक हो जाएगा, इसमें तीन है तो न्यूट्रॉन आपके दो हो जाएंगे। तो न्यूट्रॉन की संख्या भी पूछ लिया जाता है कि प्रोटियम में कितने न्यूट्रॉन हैं, डाइट्रियम में कितने हैं, ट्राइटियम में कितने हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट वन यहाँ पे भारतीय रिजर्व बैंक निम्नलिखित में से किस पर हुए खर्चे वहन नहीं करती हैं, तो यहाँ पर जो सरकार को कर है इसके खर्चे आरबीआई वहन नहीं करती। अब देखिए आरबीआई की बात करें, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की, तो इसकी स्थापना से एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। वर्तमान में इनके जो गवर्नर हैं वो है शक्तिकांत दास है आरबीआई के गवर्नर। स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई है। अगला सवाल, पनडुब्बियों में निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण समुद्र तल के ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो पनडुब्बियों में समुद्र तल के ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए जो उपकरण का प्रयोग किया जाता है वो पेरिस्कोप है। इसे हिंदी रूप होता है परिदर्शी। पेरिस्कोप को हिंदी में परिदर्शी कहा जाता है। ये एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र है जिसके द्वारा जो प्रेक्षक होता है वो छिपा रहकर, प्रेक्षक हाइड रहेगा और अपने चारों ओर के वातावरण को देख सकता है पेरिस्कोप के माध्यम से। और यहाँ पे जो हाइप्सोमीटर है ये समुद्र तल से ऊंचाई ज्ञात करने में, कोई भी जैसे आप रेलवे स्टेशन पे देखते हो कि समुद्र तल से इतनी ऊंचाई है तो वो हाइप्सोमीटर से ज्ञात की जाती है। अगला सवाल, अविभेदित कोशिकाओं वाले अधिकांश पौधों में वह ऊतक होता है जो पौधों के उन भागों में पाया जाता है जहां वृद्धि की संभावना होती है, तो ये मेरिस्टेम हो जाएगा, विभज्योतक।
जो दो प्रकार के यहाँ पे ऊतक होते हैं, एक तो विभज्योतक होता है, एक स्थायी ऊतक होता है। तो यहाँ पर अविभेदित कोशिका वाले अधिकांश पौधों में एक विभज्योतक है जो उन भागों में पाया जाता है जहाँ वृद्धि की संभावना होती है। अब देखिए मैं स्थायी ऊतक की बात करूं तो स्थायी में भी आपके दो हो जाएंगे, एक तो सरल स्थायी ऊतक है, एक जटिल स्थायी ऊतक। एक क्वेश्चन पूछा गया था आपकी रेलवे में कि जटिल स्थायी ऊतक निम्नलिखित में से कौन से, तो वो हो जाएंगे आपके जाइलम और फ्लोएम। जटिल स्थायी ऊतक है जाइलम और फ्लोएम। और सरल स्थायी ऊतक की बात करूं तो आपने नाम सुना होगा कोलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा और पेरेनकाइमा। ओके, तो ये सभी आपके सरल हैं। और इसमें से भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो यहाँ पे स्क्लेरेनकाइमा से एक क्वेश्चन आया था कि को किस किस ऊतक की कोशिकाएं वो मृत होती हैं, किस ऊतक की कोशिकाएं मृत होती हैं, तो वो आपकी स्क्लेरेनकाइमा की होती है। रेलवे में पूछा गया है स्क्लेरेनकाइमा जो कि एक सरल स्थायी ऊतक है, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, पेरेनकाइमा। और यहाँ पर मैं स्क्लेरेनकाइमा जिसे दृढ़ ऊतक बोला जाता है, इस ऊतक की कोशिकाएं मृत होती हैं, लंबी होती हैं और दोनों सिरों पर नुकुली होती हैं। अगला सवाल, skeletal muscles are attached to the skeleton by tough connective tissues called. तो कंकाल की मांसपेशियां कठोर संयोजी ऊतक द्वारा कंकाल से जुड़ी होती हैं, उसे क्या कहा जाता है? ये टेंडन होता है। टेंडन है, इसको हिंदी में कंडरा भी बोला जाता है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है टेंडर और लिगामेंट से। तो टेंडन में क्या होता है, इस कंडरा में एक कंकाल की जो मांसपेशी है, कंकाल की मांसपेशी और हड्डी आपस में कनेक्ट होगी। मांसपेशी और हड्डी यहाँ पे दिया हुआ है जो इंग्लिश फॉर्म में, स्केलेटन मसल्स और जो स्केलेटन की हड्डी है वो एक संयोजी ऊतक है, ये कनेक्टिव टिश्यूज हैं। जो मांसपेशी और हड्डी कनेक्ट होगी वो तो आपका टेंडन होगा। कंकाल की मांसपेशी कठोर संयोजी ऊतक जो कि आपका टेंडन है, इसके द्वारा मांसपेशी और हड्डी है वो जुड़ी होती हैं। और बात करूं मैं लिगामेंट की, तो लिगामेंट से भी पूछा गया है, तो हड्डी और हड्डी आपस में यदि कनेक्ट हो रही है, हड्डी और हड्डी, तो वो आपके लिगामेंट कहलाएगा। मांसपेशी और हड्डी हो रही तो आपका टेंडन कहलाएगा। विख्यात टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच किस देश का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के हैं। और एक और विख्यात खिलाड़ी हैं, आपने सुना होगा, राफेल नडाल। राफेल नडाल है, ये है स्पेन के। तो दोनों का ध्यान में रखना है, नडाल है स्पेन के और जोकोविच है आपके सर्बिया के। अगला सवाल, भारत के किस राज्य में विश्व का बैलास्टिक उल्का प्रभाव से बनने वाला विशालतम गड्ढा स्थित है? जो कि उल्का प्रभाव से यहाँ पे गड्ढा बना है वो महाराष्ट्र में स्थित है।
तो ये विश्व का बैलास्टिक उल्का प्रभाव से बनने वाला विशालतम गड्ढा है। इनमें से क्या जैविक अवसादी शिला नहीं है? कौन सी यहाँ पे जैविक अवसादी चट्टान नहीं है? तो चट्टानों के प्रकार में एक जो अवसादी होता है उसमें भी एक जैविक रहता है। तो जैविक में आपके बलुआ पत्थर हैं वो नहीं है। बाकी जैविक में बलुआ पत्थर वैसे एक अवसादी चट्टान है लेकिन ये जैविक नहीं है। बाकी कोयला, लिग्नाइट और स्लेटी पत्थर है, ये आपकी जैविक अवसादी शिला हो जाएगी। और जैविक की बात करें, जो पेड़ पौधे अथवा जानवरों से प्राप्त जैविक पदार्थों के एकीकरण से अवसादी सेल बनती है वो जैविक मूल की सेल होती है। तो पेड़ पौधे और जानवरों से प्राप्त होगी तो इसमें बलुआ पत्थर नहीं होता है। और यहाँ पर जो चट्टाने हैं तीन प्रकार हैं, एक तो आपके आग्नेय हो जाता है और एक यहाँ पे जो अवसादी का पूछा है और एक है कायांतरित। तो अवसादी, आग्नेय और कायांतरित चट्टान है। इसमें से जो ये आपके दिया हुआ है ना बलुआ पत्थर, तो आगरा का किला और जो दिल्ली का लाल किला है ये बलुआ पत्थर नामक अवसादी चट्टानों से बने हुए हैं, आगरा का किला और दिल्ली का लाल किला। अगला सवाल, वह प्राकृतिक प्रक्रिया क्या है जो पृथ्वी की सतह को गर्म रखती है? तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट हो जाएगा। अब देखिए ग्रीन हाउस प्रभाव से पृथ्वी की सतह गर्म होती है, तो ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैसें उत्सर्जित होती हैं? तो इसमें सबसे ज़्यादा जो उत्सर्जन होता है वो सी ओ टू का होता है। क्वेश्चन पूछा जाता है ग्रीन हाउस कौन सी गैस नहीं है, तो सी ओ टू का सबसे ज़्यादा होता है। फिर यहाँ पे नाइट्रस ऑक्साइड भी है, सी ओ टू नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन का भी होता है, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी है, वाष्प है और ओजोन है। ये सभी आपकी ग्रीन हाउस गैसेज हैं। Carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, वाष्प और ओजोन। अगस्त 2019 में मूडी के निवेशक ने वार्षिक कैलेंडर 2019 में भारत की पूर्वानुमानित सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी विकास दर को 6.8 परसेंटेज से कम करके कितना कर दिया है? तो ये 6.8 से कम होकर 6.2 परसेंटेज कर दिया गया है। नेक्स्ट वन, यहाँ पे एसीटोन का आपको रासायनिक सूत्र पूछा है, तो एसीटोन जिसका जो आईयूपीसी नाम होता है वो प्रोपेनॉन होता है। एसीटोन को आईयूपीसी नेम है प्रोपेनॉन और इसका जो आणविक सूत्र की बात करें तो ये है C H three C double bond O C H three, यानी सी एच थ्री का ये टू और दो तो आपके सी एच थ्री है और सी ओ है। ऑप्शन एक यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या हेलोजन नहीं है? तो आवर्त सारणी का जो सत्तरवां ग्रुप है उसे हेलोजन ग्रुप बोला जाता है। हेलोजन ग्रुप में जो तत्व है वो ग्लिसरीन नहीं है, बाकी फ्लोरीन है, और क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, तो ये सभी हेलोजन समूह के हैं। ग्लिसरीन जो ग्लिसरीन है एक कार्बनिक यौगिक है जो कि तेल और वसा में पाया जाता है, रंगीन कार्बनिक यौगिक है ग्लिसरीन। और इसका उपयोग की बात करें तो ये औषधि निर्माण में इसका उपयोग होता है और फॉर्मूला है C three H eight O three है ग्लिसरीन का फॉर्मूला। नेक्स्ट वाले यहाँ पे सत्रह सौ उनतालीस में करनाल का युद्ध हुआ था नादिर शाह और किन के मध्य जो आपको पूछा है तो सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था ये 24 फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को नादिर शाह और मोहम्मद शाह के मध्य लड़ा गया था। ये ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। 24 फेब सत्रह सौ उनतालीस को मोहम्मद शाह और नादिर शाह के मध्य। करनाल की बात करें तो ये हरियाणा राज्य का जिला है और यहाँ पे फारस का शासक था नादिर शाह और जिसने लूटपाट करने के उद्देश्य से भारत पर आक्रमण किया था और मुगल शासक मोहम्मद शाह से इनका सामना करनाल में हुआ था, मुगल शासक से मोहम्मद शाह। और मोहम्मद शाह की बात करें तो इन्हें इतिहास का अयोग्य मुगल शासक के रूप में जाना जाता है। ये इतिहास के अयोग्य मुगल शासक के रूप में जाने जाते हैं। और करनाल के युद्ध में मात्र तीन घंटे लड़ने के पश्चात है ये मोहम्मद शाह हार गए थे और जीतने के बाद नादिर शाह ने शांति वार्ता के चलते मोहम्मद शाह को 20 करोड़ रुपए हर्जाने के रूप में देने को कहा था। और अगला सवाल यहाँ पे हैरी पॉटर श्रृंखला के लेखक या लेखिका कौन है? हैरी पॉटर जो जे के रोलिंग द्वारा अंग्रेजी में रचित एक उपन्यास क्रम है, तो जे के रोलिंग द्वारा ये रचित है हैरी पॉटर। इसमें एक नई जादुई दुनिया का वर्णन है जिसमें जादू के कैरेक्टर हैं, बुरे जादूगर, जादू का विद्यालय वगैरह, तो जादुई दुनिया का वर्णन है जे के रोलिंग का यहाँ पे है रचना हैरी पॉटर। अगला सवाल, which of the following element is not among the six element common to all living organism, यानी निम्न तत्वों में से कौन सा तत्व सभी जीवित जीवों के बीच आम तत्वों में नहीं है? तो टोटल जो छह एलिमेंट रहते हैं जीविक, जीवित जीवों के बीच में, तो उसमें से जिंक नहीं होता। अब देखिए छह कौन से हैं, एक तो आपके कार्बन हो गया, हाइड्रोजन हो गया और ऑक्सीजन हो गया। फिर यहाँ पे बात करें तो नाइट्रोजन आ जाता है इसमें, और नाइट्रोजन के साथ साथ फॉस्फोरस भी आ जाता है, नाइट्रोजन फॉस्फोरस है और सल्फर आ जाता है। तो नाइट्रोजन फॉस्फोरस है, सल्फर है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, ये सभी छह जीवित तत्व हो जाएंगे। अगस्त 2019 में विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को किस शौर्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो वर्धमान, अभिनंदन वर्धमान को मिला है वीर चक्र अगस्त 2019 में। निम्नलिखित में से कौन सा बादल वायुमंडल में सबसे नीचे स्थित बादल नहीं है? तो बादल के भी प्रकार होते हैं, इसमें से जो पक्षाभ बादल होता है, पक्षाभ मेघ जो कि सबसे अधिक ऊंचाई पर बने होते हैं, तो ये सबसे नीचे नहीं होते हैं। पक्षाभ आपके सबसे अधिक ऊंचाई पर लघु हिमकण हैं, हिमकणों से बनते होते हैं जो कि लघु होते हैं और जो प्राय यहाँ पे रेशम की तरह देखते हैं, ऊपर रेशम की तरह आप गूगल करके देख सकते हो, पक्षाभ बादल आपको इमेज मिल जाएगी। और ये 5000 मीटर से अधिक हाइट पर बनते हैं।
अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो प्रथम उपराष्ट्रपति थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि उन्नीस सौ बावन से लेकर सत्तावन तक इनका जो टेन्योर रहा है। सेकंड की बात करें तो सेकंड जो उपराष्ट्रपति हैं वाइस प्रेसिडेंट वो थे जाकिर हुसैन थे। और अभी वर्तमान में राष्ट्रपति हैं वो है तेरहवें राष्ट्रपति, कौन है? वेंकैया नायडू है तेरहवें राष्ट्रपति, जो कि 2017 से कंटिन्यू हैं। और प्रथम राष्ट्रपति की बात करें तो राजेंद्र प्रसाद थे। ओजोन क्षयकारी पदार्थ के उन्मूलन द्वारा पृथ्वी की ओजोन परत को बचाने के लिए सार्वभौमिक अनुसमर्थन के साथ हुए अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण समझौते का नाम ओजोन परत को बचाने के लिए, जो कि ओजोन क्षयकारी पदार्थ के उन्मूलन से जुड़ा हुआ एक पर्यावरण समझौता हुआ है, उसका नाम है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसे ओजोन क्षरण को रोकने के लिए बनाया गया है और इस प्रोटोकॉल के माध्यम से उन पदार्थों के उत्पादन को कम करना है जो कि ओजोन परत के क्षरण के लिए जिम्मेदार हैं, उनको कम करना है। और इस संधि पर 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को हस्ताक्षर किए गए थे और 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को ये प्रभावी हुई थी संधि। उन्नीस सौ सतासी सोलह सितंबर को हस्ताक्षर हुए हैं और 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को प्रभावी हुई है। इसकी पहली बैठक हुई थी उन्नीस सौ नवासी को हेलसिंकी में इसकी पहली बैठक हुई थी। उसके बाद भी यहाँ पे संशोधन हुए हैं, उन्नीस सौ नब्बे में लंदन में हुआ है। लेटेस्ट आपके उन्नीस सौ निन्यानवे में एक संशोधन हुआ था जो बीजिंग में हुआ था इसी प्रोटोकॉल का। और यहाँ पे प्रोटोकॉल की बात करें तो एक क्वेश्चन आपके पूछा जाता है कि रामसर सम्मेलन से एक क्वेश्चन आता है, रामसर सम्मेलन है, रामसर सम्मेलन ये किससे संबंधित है? तो ये नम भूमि के संरक्षण से है रामसर सम्मेलन। और क्योटो प्रोटोकॉल की यहाँ पे बात करें, ये मॉन्ट्रियल हो गई, एक क्योटो प्रोटोकॉल है, ये किसके बारे में है? तो जो ग्रीन हाउस गैस है वायुमंडल में, ग्रीन हाउस गैसेज हैं, तो इनके घनत्व यहाँ पे इसका स्थिरीकरण करना, इसके घनत्व को, जिससे मनुष्य जीवन द्वारा यहाँ पे हानिकारक रुकावट न हो, तो ये क्योटो प्रोटोकॉल है ग्रीन हाउस गैसों के बारे में, जो कि 11 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को जापान के क्योटो शहर में इसको ग्रहण किया गया था। प्रभावी ये हुआ था सोलह फेब 2005 में, उन्नीस सौ सत्तानवे को ये क्योटो प्रोटोकॉल पर हुए थे हस्ताक्षर। अगला सवाल यहाँ पे, तो रामसर सम्मेलन नम भूमि से है, Kyoto protocol green house gases से है, और बाकी एक वियना संधि भी है जो यहाँ पे हो जाएगी आपकी ओजोन से के बारे में है वियना। और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ, पहले वाला कहाँ था, ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और वियना कन्वेंशन ये ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित हैं। और वियना सम्मेलन हुआ था आपके उन्नीस सौ पचासी के वियना सम्मेलन में इसकी सहमति बनी थी। तो ये आपकी मॉन्ट्रियल और वियना का ध्यान में रखना है, ओजोन क्षय से संबंधित है।
अगला सवाल यहाँ पे, जब तक किसी वस्तु पर बाहरी बल न लगे तब तक स्थिर वस्तु स्थिर अवस्था में ही रहती है, या यदि कोई गतिशील वस्तु है तो निश्चित गति से एक सरल रेखा में गति अवस्था में रहेगी, रुकेगी नहीं जब तक उस पर बाह्य बल न कार्य करता हो। तो ये नियम कहलाता है जड़त्व का नियम है, न्यूटन की गति का प्रथम नियम हो जाएगा। सेकंड संवेग संरक्षण का है, तीसरा क्रिया प्रतिक्रिया का। इनमें से कौन सा पौधा कुछ या अधिकांश रूप से अपना पोषण कीड़ों मकोड़ों और अन्य संधिपाद जीवों से उनको फंसा कर और उनका उपभोग करके प्राप्त करता है? तो ये हो जाएगा पौधा कैलिफ कैलिफोर्निया घटपर्णी पौधा, कैलिफोर्निया पिक्चर प्लांट इसका नाम है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायत प्रणाली विद्यमान है? पंचायती राज जो विद्यमान है इनमें से कौन से राज्य में है? तो यहाँ पर जो ये तीन राज्य हैं इनको छोड़ दें तो सभी ऑल स्टेट में भारत की पंचायती राज प्रणाली विद्यमान है। तो ये तीन स्टेट कौन से? तो एक तो मेघालय में नहीं है, नागालैंड में नहीं है और मिजोरम में नहीं है। पंचायती राज व्यवस्था अरुणाचल प्रदेश में है। इसके अलावा भी कुछ राज्य हैं जिसमें पूरे जिलों में लागू नहीं है। जैसे असम की बात करें तो असम के छह जिलों में पंचायती राज प्रणाली लागू नहीं है। इसी प्रकार मणिपुर के हिल एरिया हैं जो पहाड़ी इलाके हैं, जिसमें पांच जिलों के कुछ पहाड़ी इलाके आते हैं मणिपुर में, वहाँ पर भी पंचायती राज नहीं है। और त्रिपुरा के भी कुछ एरिया जहाँ पर नहीं है। बाकी ये मेघालय, नागालैंड, मिजोरम इन तीनों में नहीं है। तो अरुणाचल प्रदेश में पूरे रूप से हो जाएगी, ऑप्शन दो करेक्ट है। अगला सवाल, जुलाई 2019 में नई कर्नाटक सरकार ने सत्ता में आने के एक सप्ताह के भीतर ही किस त्यौहार को रद्द कर दिया था? तो जुलाई 2019 में जो नई कर्नाटक की सरकार बनी है और इनके जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं बी एस येदियुरप्पा। तो येदियुरप्पा की जो बीजेपी की सरकार ने बहुमत साबित करने के अगले ही दिन एक बड़ा फैसला लेते हुए टीपू जयंती पर होने वाले समारोह को रद्द कर दिया था। तो जो टीपू सुल्तान मैसूर के शासक हैं, टीपू सुल्तान की जयंती मनाना पहले कर्नाटक की सिद्धरामैया सरकार थी, इससे पहले 2016 में सिद्धरामैया सरकार की अगुवाई वाली जो कांग्रेस सरकार है, इन्होंने 2016 में मैसूर के शासक टीपू सुल्तान की जयंती मनाना शुरू किया था। लेकिन यहाँ पे कर्नाटक की बी एस येदियुरप्पा सरकार ने बी एस जो यहाँ पे बहुमत साबित होने के अगले ही दिन टीपू जयंती को रद्द कर दिया था। What technology is bitcoin built on? तो कौन सी तकनीक है जिस पर बिटकॉइन पर बिटकॉइन पर निर्मित कौन सी टेक्नोलॉजी है? तो ब्लॉकचेन हो जाएगी, ये बिटकॉइन पर आधारित है। अगला सवाल, एडी युग सीई भी कहलाता है। तो एडी यहाँ पे बोल रहा कि सीई सेम है, तो एडी की फुल फॉर्म तो आपको एनो डोमिनी दे रखी है, तो यहाँ पे सीई की फुल फॉर्म पूछे, कॉमन एरा हो जाएगा सीई।
ADCE और इसके अलावा मैं बात करूं दो और हैं, BCE और BC, ये भी दोनों एक समान ही है। BCE, BCE का मतलब है बिफोर कॉमन एरा हो जाएगा और BC हो जाएगा बिफोर क्राइस्ट हो जाएगा। बिफोर क्राइस्ट और बिफोर कॉमन एरा ये दोनों एक समान ही है। एना डोमिनी और कॉमन एरा दोनों एक समान है इसकी मीनिंग, तो ये ध्यान में रखना आपको दोनों का। The original Indian constitution had parts and article, तो यहाँ पे तीन सौ पचानवे आर्टिकल थे जब मूल संविधान लागू हुआ था। तो कितने यहाँ पे भाग थे? बाईस भाग थे और तीन सौ पचानवे आर्टिकल थे। वर्तमान में टोटल यहाँ पे पच्चीस भाग हो चुके हैं और चार सौ पैंसठ आर्टिकल हो चुके हैं। और पहले संविधान में आपके आठ शेड्यूल थी, टोटल जो अनुसूचियाँ थी वो आठ थी। वर्तमान में टोटल यहाँ पे बारह अनुसूची हो गई है, तो ये ध्यान में रखना है। मूल संविधान में बाईस भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद और आपके आठ शेड्यूल थी। वर्तमान में यहाँ पे पच्चीस हो चुके हैं भाग हैं। शेड्यूल आपके जो आठ थी वो बारह हो चुके हैं, आर्टिकल आपके चार सौ पैंसठ हो चुके हैं। अगला सवाल, तमिलनाडु में नमक सत्याग्रह आंदोलन किसने किया था? तो तमिलनाडु की यहाँ पे बात करें तो नमक सत्याग्रह आंदोलन किया था सी राज गोपालचारी में। वैसे जो नमक सत्याग्रह है, दांडी मार्च जिसे नमक मार्च या दांडी सत्याग्रह के रूप में जाना जाता है, ये हुआ था उन्नीस सौ तीस में, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में जो बापू महात्मा गांधी के द्वारा अंग्रेज सरकार के नमक के ऊपर कर लगाने का जो कानून है, इसके विरुद्ध में ये आपका नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी। इन्होंने अहमदाबाद के पास जो स्थित साबरमती आश्रम है वहाँ से दांडी गांव तक चौबीस दिनों तक का पैदल मार्च निकाला था। और यहाँ पर तमिलनाडु से बात करें तो नमक सत्याग्रह से संबंधित जो आंदोलन किया था वो सी राजगोपालचारी ने किया था। किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने यूएस ओपन के लिए अर्हता प्राप्त की और दो हज़ार उन्नीस में रोजर फेडरर के खिलाफ मैच खेला था? सुमित नागल ने रोजर फेडरर के खिलाफ दो हज़ार उन्नीस में जो मैच खेला है, ऑप्शन दो करेक्ट है। थुमयांग घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? थुमयांग घाटी, सॉरी युमथांग घाटी, युमथांग घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो युमथांग आपकी हो जाएगी सिक्किम राज्य में स्थित है। निम्नलिखित में से किसने भारत रत्न लेने से इनकार कर दिया था? तो भारत रत्न की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने। तो आज़ाद साहब ने भारत रत्न लेने से मना कर दिया था। वैसे इनको बाद में मरणोपरांत उन्नीस सौ बानवे में मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया है और उनकी जयंती मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद का जन्म हुआ था ग्यारह नवंबर को, इनका जन्म हुआ है उन्नीस सौ सॉरी अट्ठारह सौ अट्ठासी, ग्यारह नवंबर अट्ठारह सौ।
अट्ठासी को इनका जन्म हुआ है और जो 11 नवंबर है, और ये भारत के शिक्षा मंत्री भी थे, पहले शिक्षा मंत्री थे, रह चुके हैं। और 11 नवंबर को जन्म के यहाँ पे उपलक्ष्य जो जन्म को यादगार बनाने के लिए जयंती को 11 नवंबर को इनकी राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाई जाती है जयंती। 11 नवंबर है वो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस पूछ ले तो 11 नवंबर हो जाएगा। और ये भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री रह चुके हैं और 11 नवंबर को भारत में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में जयंती मनाई जाती है। What is the set of instruction forming a program which is executed by a computer called है? तो जो प्रोग्राम बनता है वो कोड से बनता है, कोडिंग होती है किसी भी प्रोग्राम बनाने के लिए, तो ऑप्शन चार करेक्ट हो जाएगा। नम हवा के पहाड़ों से ऊपर उठने के कारण होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? तो नम हवा है वो पहाड़ों के ऊपर उठने के कारण जो वर्षा होती है वो भौगोलिक वर्षा कहलाती है। नेक्स्ट वन यहाँ पे प्रतिजैविक का जनक, फादर ऑफ एंटीबायोटिक किसे कहा जाता है? सेलेमन वाक्समैन को कहा जाता है। वैसे जो प्रथम एंटीबायोटिक है, फर्स्ट एंटीबायोटिक, उसका क्या नाम है? वो है पेनिसिलिन। फर्स्ट एंटीबायोटिक पेनिसिलिन है और इसकी खोज की थी, वो की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। और फादर ऑफ एंटीबायोटिक कहा जाता है सेलमैन वाक्समैन को। भारतीय नौसेना, इंडियन जो नौसेना नेवी है, सिंगापुर गणराज्य नौसेना आरएसएन, रॉयल थाईलैंड नौसेना यानी आरटीएन को सम्मिलित करके पहला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास है। ये आपके 16 सितंबर 2019 को कहाँ पर हुआ था? तो 16 सितंबर 2019 को ये तीनों देशों की नौसेना के मध्य जो त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास है ये पोर्ट ब्लेयर में हुआ। काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, जरूर नोट डाउन कीजिए। अगस्त 2019 में कांग्रेस पार्टी के अंतरिम अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो सोनिया गांधी फिर यहाँ पे अध्यक्ष हैं, उससे पहले राहुल गांधी रहे थे और अभी अंतरिम अध्यक्ष से वापस सोनिया गांधी बन चुकी हैं कांग्रेस की। अनंतपुरा झील मंदिर एक हिंदू मंदिर है जो मैं झील के बीच में बना हुआ है। तो किस राज्य की झील में? तो केरल में झील के बीच में बना हुआ है अनंतपुरा झील मंदिर। और यहाँ पे आपको जानकर एक यहाँ पे आश्चर्य होगा कि इस मंदिर की रखवाली एक ऐसा मगरमच्छ करता है जो कभी मांस का सेवन नहीं करता है और ये इस मंदिर की रखवाली करता है। अनंतपुरा झील मंदिर है, इसका अन्य नाम है पद्मनाभ स्वामी। पद्मनाभ स्वामी मंदिर के रूप में भी जाना जाता है, जो कि बेहद खूबसूरत मंदिर है, केरल स्थित कासरगोड जिले के अनंतपुर गांव में स्थित है। What is the finger like blind ended tube connected to the caecum known as? तो ये आपके हो जाएगी अपेंडिक्स। तो आपके अपेंडिक्स हैं जो कि आंत का एक टुकड़ा होता है और इसके संपर्क संक्रमण से पेट दर्द पैदा करने वाला एक आम कारण रहता है अपेंडिक्स है। जो छोटी आंत होती है ना, छोटी आंत और बड़ी आंत, इनके मध्य ये में स्थित होता है एक आंत का टुकड़ा जो कि फिंगर लाइक होता है, अंगुली के आकार का।
और इसमें डाइजेशन के लिए अच्छे बैक्टीरिया जमा हो जाते हैं और पेट का दर्द होता है अपेंडिक्स के कारण। तो ये आपकी फिंगर लाइक जो ब्लाइंड एंडेड ट्यूब है और इसे कहा जाता है अपेंडिक्स। अगस्त 2019 में चीन के खिलाफ लोकतंत्र के समर्थन में समर्थकों के आंदोलन के कारण कौन सा हवाई अड्डा यहाँ पे काफ़ी दिन बंद कर दिया गया था? तो हांगकांग। कौन सा हवाई अड्डा? हांगकांग है चाइना का। तो आंदोलन के कारण वहाँ पे अगस्त 2019 में चीन के खिलाफ लोकतंत्र के समर्थन में समर्थकों ने जो आंदोलन किया था और इसके कारण इस हवाई अड्डे को बंद किया था कुछ दिन के लिए। अगला सवाल, what word combine to form smog a form of air pollution. Air pollution से संबंधित जो स्मॉग टर्म है इसका क्या मतलब हुआ? तो स्मॉग है एक तो स्मॉग और फॉग से मिलकर बना है। स्मॉग यानी स्मोक और फॉग, धुआं और कोहरा। भारत में पहले आम चुनाव कब हुए? काफ़ी इजी क्वेश्चन, उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए थे भारत के पहले आम चुनाव। जो लास्ट क्वेश्चन है, what is a quantity और phenomenon that has two independent properties magnitude and direction. यानी कौन सी यहाँ पे भौतिक राशि है जिसमें दो स्वतंत्र गुण होते हैं, यानी मैग्नीट्यूड परिमाण भी होगा और दिशा भी होगी। कौन सी भौतिक राशि में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं? तो वेक्टर है। सदिश राशि होगी उसमें परिमाण और दिशा दोनों होंगे, ये डिपेंडेंट प्रॉपर्टीज है। और जो अदिश रहती है, स्केलर है, अदिश में आपकी मैग्नीट्यूड तो होगा लेकिन डायरेक्शन नहीं होगी। तो यहाँ पर 50 क्वेश्चन जो जीके के इस शिफ्ट के पूछे गए हैं वो कवर हो चुके हैं। यानी अभी आपके SSC JE 2019 के सभी 8 शिफ्ट के क्वेश्चन जीके के कवर हो चुके हैं, वो भी एक्स्ट्रा फैक्ट सहित। तो इस बात पर लाइक ज़रूर बनता है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।